नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने YouTube channel biology zone में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज जो हम टॉपिक लेकर के आए हैं वह प्लेटी हेलमिन्थीस का एक मुख्य स्पीसीज Taenia solium है। फीता कृमि के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। और यह फीता कृमि Taenia solium टीजीटी और पीजीटी, टीजीटी पीजीटी दोनों में यह कॉमन है, अर्थात यह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्त। तो चलिए देखा जाए Taenia solium के बारे में, फीता कृमि के बारे में। इसका क्लासिफिकेशन की जहां तक बात करें तो इसका जो फाइलम है आप जान रहे हैं कि यह Taenia solium प्लेटी हेलमिन्थीस का सदस्य है और इसका क्लास जो है क्लास सिस्टोडा है। यह सिस्टोडा का सदस्य है। सिस्टोडा को आप जानते हैं कि सिस्टोडा का जो मुख्य करेक्टर है वह क्या है। इसका मुख्य करेक्टर कि इसमें जो है डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट होता है, अथवा कह लीजिए कि इसमें एलिमेंट्री कैनाल एब्सेंट होती है। और इसका जो आर्डर है वह क्या है, टिनोइडिया है। इसका आर्डर टिनोइडिया है और इसकी फैमिली क्या है, टिनिडी है, और जीनस टीनिया और इसकी स्पीसीज सोलियम है। ठीक है, Taenia solium के बारे में बात करने वाले हैं। चलिए देखा जाए Taenia solium को। कॉमनली कॉल्ड टेपवर्म और पॉर्क टेपवर्म, इसे सामान्य रूप से टेपवर्म अथवा पॉर्क टेपवर्म कहा जाता है। It is digenetic endoparasite, और यह द्विपोषधी होता है और इंडोपैरासाइट आंतरिक रूप से यह परजीवी होता है शरीर के अंदर, और शरीर के अंदर कहाँ, स्मॉल इंटेस्टाइन ऑफ मैन, ठीक है, मनुष्य की छोटी आंत में। और इसके दो पोषद होते हैं, एक तो मनुष्य हो गया इसका पोषद और दूसरा पोषद इसका पिग अर्थात सुअर होता है। मनुष्य और सुअर इसके दो पोषद होते हैं। It is di dorsiventral flattened, यह डॉर्सी वेंट्रल का मतलब इसमें डॉर्सल सरफेस वेंट्रल सरफेस दोनों होती है। ठीक है, आप कह लीजिए कि जैसे हम हैं तो हमारे पेट वाला हिस्सा और एक पीठ वाला हिस्सा, तो सेम इसमें दो हिस्से होते हैं, एक डॉर्सल सरफेस और एक वेंट्रल सरफेस। और फ्लैटेंड यह कैसा होता है, चपटा होता है, लाइक रिबन, मतलब ये फीते की तरह, ये बिल्कुल इसके शरीर जो होता है फीते, फीता कृमि का, इसी नाम से ही इसको रखा गया फीता कृमि, फीता के समान इसकी संरचना होती है। कलर इसका क्या होता है, कलर इसका कलर मोस्टली व्हाइट होता है और इसके अलावा ग्रे भी होता है, येलो भी होता है, क्रीमी, अर्थात चार कलर में यह हो सकता है, अर्थात white, grey, yellow and creamy, चार कलर के हो सकता है। ठीक है, अब ये मत कहिएगा कि एक ही में चार कलर, नो, इसके इतने कलर संभावित हैं। इसकी जो दो मुख्य स्पीसीज हैं, दो हैं टीनिया की, जो मुख्य स्पीसीज हैं मुख्य रूप से दो स्पीसीज हैं, two mostly species of Taenia. Taenia की दो मुख्य स्पीसीज हैं, कौन कौन सी हैं, एक तो है Taenia solium, Taenia solium और दूसरा है टीनिया सैजिनेटा। ठीक है, Taenia solium और टीनिया सैजिनेटा दो हैं। जो Taenia solium है इसका पोषद है वो पिग है, और टीनिया सैजिनेटा का पोषद क्या है, काऊ है। एक बात और बता दें, Taenia solium का जो नाम आपने देखा अभी टेपवर्म इसे कहा जाता है Taenia solium को, अथवा पार्क टेपवर्म कहा जाता है, इसको बीफ वर्म अथवा बीफ टेपवर्म कहा जाता है टीनिया सैजिनेटा को। चलिए इसके थोड़ी सी संरचना के बारे में बात कर लिया जाए। इसकी संरचना देखा जाए तो देखिए जरा, यहाँ इसकी यह संरचना है, आप देख रहे हैं यह फीता कृमि की संरचना पूरी है। ये आप देख रहे हैं कि फीते के समान में है और हेड हमने बताया था, जो हेड भाग है यहीं से अपीयर होता है प्लेटी हेलमिन्थीस से ही। तो आप देख रहे हैं कि इसका जो, इसका जो शरीर है वह तीन भाग में बटा होता है। एक तो इसका जो पूरा का पूरा जो भाग होता है स्कोलेक्स भाग, स्कोलेक्स भाग है इसका, ठीक है, यह पूरा हेड वाला भाग है स्कोलेक्स भाग। और दूसरा इसका जो भाग है वह नेक है, नेक, नेक जो होता है अनसेगमेंटेड होता है, यह खंड में बटा नहीं होता है और इसे ही एरिया ऑफ प्रोलिफरेशन कहा जाता है, क्योंकि जो खंड बनते हैं इसी में विभाजन के द्वारा यह खंड बनते हैं, ठीक है। और जो तीसरा भाग है, तीसरे भाग को कहते हैं बिल्कुल ग्रेविड प्रोग्लाटिड्स, ठीक है, इसमें अथवा स्ट्रोबिला, इसका जो तीसरा नाम है स्ट्रोबिला, तीसरा भाग है, ठीक है। तो इसमें हम आपको बता दें, इसका जो ऊपर यह आप भाग देख रहे हैं ऊपर बिल्कुल यहाँ पर मैंने इसको बना दिया साइड में, तो इसको आप देखिए इसके फिगर को, यह जो रोस्टेलम पाया जा रहा है इसमें माउथ नहीं होता दोस्त, ये रोस्टेलम है, इसका शीर्ष भाग है। रोस्टेलम के नीचे दो इसमें कतारें, हुक्स की दो कतारें पाई जाती हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं हुक्स की दो कतारें हैं। इसमें कुछ जो है एक कतार स्मॉल हुक्स की होती है, दूसरी कतार लार्ज हुक्स की होती है। और यह बीच वाला भाग जो है इसका रोस्टेलम है। और इसमें चार, ये आप संरचना देख रहे हैं, एक दो तीन चार, तो चार इसमें सकर पाए जाते हैं, इसी के थ्रू यह किसी से अटैच हो जाता है। और इसमें प्रोग्लाटिड्स की बात करें तो ये सेगमेंटेड जो भाग होता है पूरा प्रोग्लाटिड्स होता है अथवा स्ट्रोबिला होता है, ये तीन भाग में बटा होता है। एक तो हो गया यंग प्रोग्लाटिड्स अथवा इमेच्योर प्रोग्लाटिड्स, और यहीं से जो है ये मेल और फीमेल जो आ, होते हैं, ये इनका जो सेक्सुअल जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम होते हैं मेल और फीमेल, यहीं से बनना प्रारंभ होते हैं। और जो मैच्योर प्रोग्लाटिड्स होता है इसमें मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो जाते हैं। और एक जो थर्ड है वो ग्रेविड प्रोग्लाटिड्स होता है, इसमें फर्टिलाइज एग होते हैं। देखिए अभी हम इसकी संरचना की जो बात कर रहे थे, इसकी जो बॉडी होती है टीनिया की वह तीन पार्ट्स में डिवाइड होती है। पहला जो पार्ट्स है हेड अथवा स्कोलेक्स कहा जाता है, दूसरे पार्ट को नेक कहा जाता है, तीसरे पार्ट को स्ट्रोबिला कहा जाता है। स्कोलेक्स, नेक और स्ट्रोबिला, जो इसका हेड अथवा स्कोलेक्स भाग होता है यह धारण करता है, बियर करता है रोस्टेलम को, ठीक है, किसे धारण करता है, रोस्टेलम को। और इसकी इसमें दो भाग होते हैं, एक तो होती हैं क्या, सकर्स इसमें होते हैं और दूसरे हुक्स होते हैं, ठीक है। इसमें जो हुक्स होती हैं इसकी दो कतारें होती हैं, टू रो ऑफ हुक्स, और इनमें हुक्स की जो संख्या होती है वो अट्ठाईस से बत्तीस होती है। हुक्स की संख्या अट्ठाईस से बत्तीस होती है। और जो सकर्स होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक तो स्मॉल सकर्स और दूसरे लार्ज सकर, दो इसमें सकर्स होते हैं। जहां तक इसकी नेक की बात है, मैंने बताया दोस्त कि नेक जो है इसका कहलाता है रीजन ऑफ प्रोलिफरेशन, अर्थात यहीं से जो है विभाजन होता है तो आगे सेगमेंट्स बनना प्रारंभ हो जाते हैं। तीसरा जो भाग है स्ट्रोबिला, और स्ट्रोबिला देखिए हैज न्यूमरस सेगमेंट्स और प्रोग्लाटिड्स, इसमें जो है न्यूमरस बहुत अधिक संख्या में सेगमेंट्स खंड होते हैं अथवा उसे उन खंडों को प्रोग्लाटिड्स कहा जाता है। और ये प्रोग्लाटिड्स जो होते हैं, ये प्रोग्लाटिड्स तीन प्रकार के होते हैं, तीन भाग में ये बटे होते हैं। कौन कौन से दोस्त, हमने अभी बताया कि ये अथवा पहला कहिए इमेच्योर अथवा यंग प्रोग्लाटिड्स, यंग प्रोग्लाइटिड्स, और दूसरा जो होता है मैच्योर प्रोग्लाइटिड्स, और तीसरा होता है ग्रेविड प्रोग्लाइटिड्स। ठीक है, तो जो यंग प्रोग्लाइटिड्स होता है इसकी क्या विशेषता है, has beginning of reproductive system, इसमें रिप्रोडक्टिव सिस्टम का बनना इसमें प्रारंभ हो जाता है। और इसमें रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम बनना प्रारंभ होता है तो इसमें मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पहले बनता है। इस कारण से इसमें जो कंडीशन पाई जाती है वो कंडीशन प्रोटेंड्रस कंडीशन होती है, प्रोटेंड्रस कंडीशन होती है इसमें, क्योंकि इसमें मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पहले बनना प्रारंभ हो जाता है। और यह बनना प्रारंभ कहाँ से होता है, यंग प्रोग्लाइटिड्स से। और जो मैच्योर प्रोग्लाइटिड्स होता है दोस्त, इसमें both male and female system, यानी दोनों सिस्टम इसमें डेवलप हो जाते हैं, male and female reproductive system दोनों डेवलप हो जाते हैं। और ग्रेविड प्रोग्लाइटिड्स तो जो होता है ये अंतिम खंड होता है, अंतिम बड़े खंड होते हैं। इसमें इसकी क्या विशेषता है कि female reproductive system with fertilizing, अर्थात ये फीमेल सिस्टम इसमें होता है और विथ फर्टिलाइजिंग, इसमें फर्टिलाइज इग होते हैं दोस्त, किसमें, ग्रेविड प्रोग्लाइटिड्स में। देखिए एक बात यहाँ पर खास बात ध्यान दीजिए कि एपोलाइसिस, एपोलाइसिस टर्मिनोलॉजी अगर आपके आ जाए तो आप समझिए है क्या apolysis. Very very most important, detachment of gravid proglottids from body, जो इसका अंतिम खंड होता है, ठीक है, अंतिम खंड Taenia SOLIUM का कहलाता है, कहलाता है वो ग्रेविड प्रोग्लाइटिड। और इसी का डिटैचमेंट, अलग होना, अटैचमेंट मतलब आप समझते हैं जोड़ना और डिटैचमेंट मतलब अलग होना। Taenia SOLIUM की बॉडी से जो अंतिम, अ, सिरा होता है, अंतिम खंड होता है, उसका अलग होना कहलाती है वह क्रिया एपोलाइसिस। तो इसमें एपोलाइसिस की क्रिया होती है, ठीक है, यह खंड अलग होते रहते हैं, वहां से आप बनता रहता है, ठीक है। चलिए अगली बात क्या है कि इसमें टीनिया सोज स्यूडोमेटामेरिज्म, ये क्या प्रदर्शित करता है, स्यूडोमेटामेरिज्म अथवा फॉल्स सेगमेंटेशन, असत्य इसमें खंड होते हैं, अर्थात बाहर से देखने पर यह खंड युक्त नहीं होता है, ठीक है, इस कारण से इसे कह सकते हैं, ये एक टर्म दिया गया फॉल्स सेगमेंटेशन सामान्य शब्दों में, और मुख्य रूप से इसे स्यूडोमेटामेरिज्म कहा जाता है। इसका क्या अर्थ है दोस्त, देखिए क्या है इसका अर्थ, हम आपको बता दें, जब एक ही खंड में संपूर्ण तंत्र डेवलप हो, जब एक ही खंड में इसके जितने खंड होते हैं उतने खंड में पूरे सिस्टम डेवलप होते हैं, जब ऐसी अवस्था पूरा तंत्र देखने को मिलता है जिस जीव में कि प्रत्येक खंड, उसमें प्रत्येक खंड में सारे सिस्टम डेवलप हों, तो उसे नाम दिया गया स्यूडोमेटामेरिज्म, ठीक है। चलिए अगली बात करते हैं, जो प्राइमरी होस्ट होता है इसका मैन होता है, primary host is man and secondary अथवा इंटरमीडिएट होस्ट, द्वितीयक अथवा इंटरमीडिएट होस्ट जो होता है इसका पिग होता है, ठीक है। तो पिग और मैन इसके दो पोषद हैं, पहला पोषद मनुष्य और दूसरा पोषद पिग सुअर है, ठीक है।
अगली खास बात क्या है कि टीनिया सैजिनेटा, देखिए मैंने बताया Taenia Solium टीनिया सैजिनेटा दो हैं, ठीक है। बीफ टेपवर्म, ये बीफ वर्म है। टीनिया सैजिनेटा, इसकी क्या विशेषता है, Taenia SOLIUM से किस प्रकार भिन्न है, इसको आप समझिए। जो टीनिया सैजिनेटा होता है, scolex, scolex is without hooks, इसका जो ऊपर वाला हेड होता है उसमें हुक्स नहीं होते हैं, किसमें, टीनिया सैजिनेटा में। सकर्स लेस डेवलप, इसमें सकर्स होती हैं लेकिन कम विकसित होती हैं, किसकी तुलना में, Taenia SOLIUM की तुलना में कम विकसित होती हैं, ठीक है। अब Taenia SOLIUM की बॉडी वॉल की बात करें तो इसकी body wall consist of three parts, कौन कौन से, एक क्यूटिकल होता है इसमें भाग, एक मस्कुलेचर होता है, तीसरा मीजोडर्मल टिश्यू होता है। Cuticle, musculature and mesodermal tissue होता है। मीजोडर्मल टिश्यू को कहा जाता है पैरेन्काइमा, ठीक है। देखिए जो क्यूटिकल होती है, हमने बताया टेगुमेंट, टेगुमेंट इसमें जो होता है क्यूटिकल के रूप में होता है। ये क्या करता है, पैरासिटिक एडाप्टेशन इसको प्रदान करता है, अर्थात ये टेगुमेंट अर्थात जो क्यूटिकल होती है स्क्लेरोप्रोटीन की जो बनी होती है, बाहरी कवर होती है, जिस कारण से आंतरिक परजीवी होता है, शरीर के अंदर है, जिस कारण से दूसरे एंजाइम का इस पर प्रभाव नहीं पड़ पाता है और ये पच नहीं पाता है इसी क्यूटिकल के कारण, ठीक है, जिसे टेगुमेंट कहते हैं। और स्क्लेरोप्रोटीन का जो बना होता है इसको पैरासिटिक एडाप्टेशन प्रदान करता है, ठीक है, इसके अनुकूल बनाता है, परजीवी के अनुकूल बनाता है अंदर, ठीक है। अगली खास बात क्या है कि बॉडी कैविटी is absent, इसमें बॉडी कैविटी अनुपस्थित होती नहीं होती है। इन टेपवर्म, टेपवर्म में अर्थात कह दीजिए कि ये किस प्रकार का होता है, ए सीलोमेट प्रकार का होता है टेपवर्म, ठीक है, फीता कृमि। Taenia has no digestive system, इसमें कोई डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता है, कोई पाचन तंत्र नहीं होता है, क्योंकि मैंने बताया कि सिस्टोटा, सिस्टोडा का यह सदस्य है, क्लास सिस्टोडा का यह सदस्य है, इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं there is no alimentary canal, इसमें एलिमेंट्री कैनाल नहीं होती है एंड डाइजेस्टिव ग्लैंड भी नहीं होती है। देखिए अगली खास बात क्या है कि इसमें हम आपको बता दें, पहले तो आपने समझ लिया कि एलिमेंट्री कैनाल नहीं होती, डाइजेस्टिव ग्लैंड नहीं होती है, लेकिन अब ये पोषण कैसे, बात आती है पोषण फिर लेता कैसे है। न्यूट्रिएंट्स आर डायरेक्टली एब्जॉर्ब, इसमें जो पोषक पदार्थ होते हैं डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर लेता है, अवशोषित कर लेता है थ्रू बॉडी सरफेस, अपने शरीर की सतह द्वारा डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर लेता है पोषक पदार्थों को। वो पोषक पदार्थ किस रूप में संचित होते हैं इसके शरीर में, तो फूड स्टोर्ड, इसका जो खाद्य पदार्थ होता है stored in the form of glycogen और लिपोइड्स, इसमें जो स्टोर्ड होता है संचित भोज्य पदार्थ होता है ग्लाइकोजन के रूप में होता है, ग्लाइकोजन के रूप में इसमें संचित भोज्य पदार्थ होता है। अब बात आती है इसमें रिस्पायरेशन कैसे होता है, भाई ये आंतरिक रूप से है, आंतरिक परजीवी है, शरीर के अंदर रहेगा तो बाहर से इसको ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगा। तो इसमें हम आपको बता दें जो श्वसन की क्रिया है, रिस्पायरेशन है, एनाएरोबिक टाइप की होती है, अर्थात अनाक्सी श्वसन होता है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में इसमें श्वसन होता है। तो फिर इसको ऊर्जा कैसे मिलती है, अनाक्सी श्वसन में ऊर्जा कैसे मिलती है, तो हम आपको बता दें, देखिए पहली बात तो इसमें रिस्पायरेशन एनआर एनायरोबिक टाइप की होती है due to lack of free oxygen, यानी मुक्त ऑक्सीजन के अभाव में इसमें एनारोबिक रिस्पिरेशन होता है। और ऊर्जा कैसे मिलती है, देखिए energy is liberated due to breaking of glycogen. इस ग्लाइकोजन के टूटने से ही एनर्जी लिबरेट होती है, जो ऊर्जा होती है निकलती है into CO2 and fatty acid. किसके रूप में आती है? CO2 and fatty acid के रूप में, ठीक है। तो इसमें अनाक्सी श्वसन की क्रिया होती है। एक्सक्रीशन, इसमें उत्सर्जन कैसे होता है? थ्रू the flame cells. किस कोशिका द्वारा? इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्लेम सेल, ठीक है। तो इसमें उत्सर्जन जो है किसके द्वारा होता है? फ्लेम सेल्स के द्वारा होता है, ठीक है। मेन एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट इसका क्या है? मुख्य उत्सर्जी पदार्थ क्या होता है? तो इसका मुख्य उत्सर्जी पदार्थ अमोनिया और फैटी एसिड होता है, ठीक है। अमोनिया और फैटी एसिड इसका मुख्य उत्सर्जी पदार्थ है। वर्किंग ऑफ नर्वस सिस्टम किस प्रकार का होता है इसमें, ठीक है। नर्वस सिस्टम के कार्य करने का प्रकार इसमें रिफ्लेक्स टाइप का होता है, ठीक है। किस प्रकार का होता है दोस्त? रिफ्लेक्स टाइप का होता है। ऑल टेपवर्म्स आर हर्माफ्रोडाइट, सभी जो टेपवर्म हैं वो कैसे होते हैं? हर्माफ्रोडाइट्स, अथवा यहाँ पर बाइसेक्सुअल टर्म दिया गया है, बाइसेक्सुअल अर्थात सभी जो है टेपवर्म द्विलिंगी होते हैं, अर्थात एक ही शरीर पर मेल भी और फीमेल भी दोनों रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स डेवलप होते हैं। अगली खास बात क्या है इसमें, देखिए ऑल टेपवर्म आर हर्माफ्रोडाइट, मैंने बताया बाइसेक्सुअल होते हैं, ठीक है। एक complete reproductive system occurs in each mature proglottids, यानी देखिए यहां मैंने शब्द लिख दिया वो पूरा का पूरा, ठीक है, जो स्यूडोमेटामेरिज्म मैंने भी बताया था, तो उसी का एक्सप्लेनेशन है कि एक कंप्लीट रिप्रोडक्टिव सिस्टम, एक कंप्लीट पूरी तरीके से विकसित जो जनन तंत्र होता है इसमें पाया जाता है इन ईच मैच्योर प्रोग्लाइटिड्स, परिपक्व प्रोग्लाइटिड्स में, प्रत्येक परिपक्व प्रोग्लाइटिड्स में यानी विकसित जनन तंत्र पाया जाता है, ठीक है। अब इसमें बात आती है लार्वा की, क्या लार्वा स्टेज होता है? बिल्कुल होता है इसमें लार्वा स्टेज, ठीक है, इसमें लार्वा स्टेज होता है। तो ये लार्वा स्टेज कौन सा होता है तो हम आपको बता दें, स्टार्टिंग में इसमें अंकोफोर अथवा हेक्साकैंथ लार्वा बनता है, ठीक है, आंकोफोर अथवा हेक्साकैंथ लार्वा बनता है। हेक्साकैंथ नाम क्यों दिया गया? क्योंकि इसमें इस जो बनना प्रारंभ होता है लार्वा में सिक्स हुक्स होती हैं। कितनी हुक्स होती हैं? छह, ठीक है, विथ सिक्स हुक, इस कारण से इसे हेक्साकैंथ कहते हैं। और यह जो लार्वा है शुरुआत में बनता कहाँ है भाई? यह मानव में बनता है, फॉर्म्ड इन मैन। और लेकिन अगर कहा जाए कि इन्फेक्टिव स्टेज किसका है तो यह आंकोफोर अथवा हेक्साकैंथ जो होता है इन्फेक्टिव स्टेज होता है पिग का। किसका होता है? पिग का इन्फेक्टिव स्टेज होता है, ठीक है, क्योंकि मैन से जाएगा किसमें? पिग में, तो पिग का जो है इन्फेक्टिव स्टेज यही होता है। और दूसरा जो होता है इसके बाद जो ट्रांसफर होता है तो किस रूप में आता है, तो वो होता है सिस्टिस सर्कस, सिस्टी सर्कस अथवा ब्लैडर वर्म, ब्लैडर वर्म, ठीक है, सिस्टी सर्कस अथवा bladder worm formed in pig, और यह लार्वा किसमें बनता है? पिग में, और यह इन्फेक्टिव स्टेज किसका होता है? मैन का, ठीक है। सिस्टी सर्कस और ब्लैडर वर्म इन्फेक्टिव स्टेज होता है किसका? मैन का। ध्यान रखिएगा ये दोनों पॉइंट्स हमने बताया अभी। Cysticercus bladder worm infective stage होता है मैन का, और जबकि बनता कहाँ है? पिग में। और आंको फोर और या अथवा हेक्साकैंथ जो लार्वा होता है बनता कहाँ है? मैन में। इन्फेक्टिव स्टेज किसका है? पिग का, ठीक है। इसमें आपको क्लियर, कोई अगर संदेह होगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्त। देखिए अगला disease, sorry disease caused by Taenia. इसमें जो टीनिया के द्वारा जो रोग होता है उस रोग का नाम है टीनियासिस अथवा सिस्टिसर्कोसिस, ठीक है। टीनियासिस और सिस्टिसर्कोसिस दो रोग इसके द्वारा Taenia SOLIUM के द्वारा होते हैं। अब आपको बता दें जो सिस्टिसर्कोसिस होता है यह टीनियासिस की तुलना में बहुत डेंजरस होता है, ठीक है। Cysticercosis more dangerous than taeniasis, ठीक है। चलिए इसके थोड़ा से रिप्रोडक्टिव सिस्टम को देखा जाए, इसमें रिप्रोडक्शन की क्रिया कैसे होती है। तो मेनली इसमें जो रिप्रोडक्शन की क्रिया होती है वो सेक्सुअल होता है, ठीक है। किस प्रकार का होता है? सेक्सुअल। आप एक बात और बता दें आपको, जैसे इसका प्रोग्लाइटिड से नीचे से खंड टूटते हैं तो उस टूटने से भी बनते हैं, तो उसे आप टेम्पररी आप एसेक्सुअली कह सकते हैं, ठीक है। तो मेनली इसमें जो हम जानेंगे वो सेक्सुअली होता है। हालांकि जब एसेक्सुअली का नाम आता है तो वही जब खंड टूटते हैं इसमें तब उसमें प्रक्रिया जो होती है एसेक्सुअली की होती है, ठीक है। और ये कैसे होते हैं? बाइसेक्सुअल होते हैं। बाइसेक्सुअल अथवा हर्माफ्रोडाइट। इसकी कंडीशन कहलाती है मोनोइसियस। मोनोइसियस मतलब मोनो मतलब एक, इसियस इसमें अर्थात एक ही जीव पर दोनों मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप होते हैं। देखिए एक्सेप्शन इसका क्या है, इन डाइकोसिस्टस, इनमें डाइकोसिस्टस जो होता है उसमें यूनिसेक्सुअल अथवा डायोइसियस कंडीशन पाई जाती है, ठीक है। और इसमें जो एक अवस्था मैंने बताया कि सबसे पहले मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप होता है, तो इस कारण से इसमें जो है कौन सी कंडीशन पाई जाती है, प्रोटेंड्रस, प्रोटेंड्रस कंडीशन पाई जाती है, ठीक है। इसमें मैंने सीधे सीधे लिख रखा कि मेल सिस्टम डेवलप फर्स्टली, ठीक है। जो मेल सिस्टम होता है सबसे पहले इसमें डेवलप हो जाता है। देखिए इसका थोड़ा सा आप देख लीजिए पूरा जनन तंत्र का सिस्टम। इसमें देखिए पेनिस भी है, पेनिस भी होता है और इसमें वेजाइना भी होती है। यहाँ आप देख रहे हैं जो आया है बिल्कुल ये कैनाल सिस्टम बाहर की ओर जो कॉमन गोनोपोर के द्वारा खुल रहा है, एट्रिया के द्वारा बाहर जो खुल रहा है, इसे एट्रिया भी कहते हैं कॉमन गोनोपोर को। एट्रिया में जो खुल रहा है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पेनिस भाग है और यह जो दूसरा आ रहा है यह कौन सा है, वेजाइना है, वेजाइना है। और यह आकर के बिल्कुल आप देख रहे हैं कि वेजाइना जो है अटैचमेंट हो रहा है बिल्कुल कहाँ से, यहाँ से वो कहाँ से, यूटरस से वो बिल्कुल अटैचमेंट है इसका, और यहाँ ओवरी से भी इसका अटैचमेंट है, ठीक है। और सेमिनल वेजाइकिल है, ये पूरा फूला हुआ जो भाग है, इसमें मेलिस ग्लैंड पाई जाती है, मेलिस ग्लैंड है और इसमें ऊ टाइप का होता है। किस टाइप का सिस्टम होता है? ऊ टाइप, ध्यान रखिएगा। ये दो इसमें ओवरी हैं, दो इसमें ओवरी हैं और ये ओवरी ये क्या है? ओवी डक्ट है। और यहाँ पर ये जो यूटेरस है इसका, इस यूटेरस में ये पूरे के पूरी जो संरचना है फर्टिलाइज एग होते हैं। और ये जो ढेर सारी संरचनाएं देख रहे हैं बिल्कुल ये टेस्टिस हैं। क्या हैं दोस्त? टेस्टिस हैं। और इसमें जो ये वास डिफरेंस होती हैं, वास डिफरेंस, और ये होती हैं संरचनाएं जो टेस्टिस से निकलती हैं, वास इफरेंस होती हैं। क्या होती हैं? वास इफरेंस होती हैं, ठीक है। तो आप देख रहे हैं बिल्कुल पेनिस भी डेवलप है, वेजाइना भी डेवलप है, ठीक है, ओवरी भी है, तो इसमें सेक्सुअल की जो प्रक्रिया होती है, टेस्टिस भी है। देखिए अब आपको एक चीज़ और बता दें हम, इसमें देखिए vitelline and Mehlis gland found, इसमें जो ग्रंथि पाई जाती हैं दो, एक विटेलाइन एक मेलिस ग्लैंड इसमें पाई जाती हैं। तो ध्यान रखिएगा किस इन ग्रंथियां किसमें पाई जाती हैं, तो Taenia SOLIUM में। इसमें डेवलपमेंट मैंने बताया कि थ्रो लार्वल स्टेज किसके द्वारा होता है, लार्वल स्टेज के द्वारा होता है। और ये लार्वल स्टेज आंकोफोर अथवा हेक्साकैंथ होता है, लार्वा होता है, ठीक है। और ये इन्फेक्टेड स्टेज किसका होता है, पिग का होता है, ठीक है, आंकोफोर अथवा हेक्साकैंथ। और दूसरा होता है सिस्टी सर्कस अथवा ब्लैडर वर्म, ये इन्फेक्टिव स्टेज किसका होता है, यह इन्फेक्टिव स्टेज होता है मैन का। और इसके द्वारा जो रोग होता है, डिजीज होता है, वो क्या होता है, सिस्टी सर्कोसिस होता है। सिस्टी सर्कोसिस एक तो टीनिया टीनियासिस भी होता है, लेकिन सिस्टी सर्कोसिस ये मोर डेंजरस होता है। इसका इलाज क्या है, ट्रीटमेंट क्या है, तो एंटी हेलमिंथ ड्रग इसका मुख्य जो है इसका ट्रीटमेंट है। तो चलिए दोस्त, आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक। आप कमेंट करके जरूर आप लोग एक बार बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगता है, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करना ना भूलें दोस्त। चलिए आज की क्लास हमारी बस यहीं तक। Okay, thank you.